हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों, इस सेशन को हम बहुत ही जल्दी कंप्लीट करेंगे। पहला प्रश्न आपके सामने है, हड्डी की नक्काशी के लिए हरियाणा का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो यहाँ से आप अपना स्कोर भी चेक कर सकते हैं हमेशा की तरह। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, हड्डी की नक्काशी के लिए आपका कौन सा जिला प्रसिद्ध है, तो फरीदाबाद रहेगा। और आपसे पूछ ले भाई, चंदन की नक्काशी के लिए हरियाणा का कौन सा जिला प्रसिद्ध है, तो झज्जर रहेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, तो इम्पोर्टेंट प्रश्न हम कह सकते हैं। तो ये यानी कि हाथी के जो दांत हैं उनकी नक्काशी के लिए भी ये प्रश्न बन सकता है, तो झज्जर रहेगा उसका भी आंसर, जबकि हड्डी की नक्काशी के लिए आपका फरीदाबाद है। तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर है। जटायु महोत्सव का आयोजन हरियाणा में कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों ये प्रश्न एग्जाम में बना है और आगे भी इसके चांस हैं। तो ये प्रश्न दो तरीके से पूछा जा सकता है, एक तो जटायु के नाम से पूछा गया, दूसरा आपसे गिद्ध, गिद्ध के नाम से भी आ सकता है। तो बात एक ही है। तो इस मेले का आयोजन कौन करता है? तो ये पुजारी करते हैं। किस मंदिर के पुजारी करते हैं इस मेले का आयोजन? तो मनसा देवी मंदिर रहेगा, जो कि आपका कहाँ पर है? पंचकुला, यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और दोस्तों शीतला माता मंदिर आपका गुरुग्राम में है, चेचक की देवी भी कहते हैं, मसानी माता भी इसे कहते हैं और किरपी के नाम से भी आता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एकलव्य मंदिर भी आपका गुरुग्राम का खांडसा एक स्थान है, ये प्रश्न भी एग्जाम में रिपीट होता है बार बार, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। और सीता माई मंदिर आपका करनाल में है कि ऐसा माना जाता है कि सीता माता यहाँ पर धरती की गोद में समा गई, तो उससे इसका संबंध है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बिल्कुल मनसा देवी मंदिर, यानी कि पंचकुला। पंडित श्रीराम शर्मा ने तिलक पत्रिका कब निकाली? तो बिल्कुल अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं, पंडित श्रीराम शर्मा ने तिलक पत्रिका कब निकाली? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 1923 में निकाली। और पंडित श्रीराम शर्मा का संबंध झज्जर से है, इसे हरियाणा का नवरत्न कहते हैं, इतिहास पुरुष कहते हैं और इसे हरियाणा का तिलक भी कहते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना। जबकि उन्नीस सौ उनतीस में एक आपके का जो कागज पेपर मिल की स्थापना हुई है यमुनानगर में। दूसरा उन्नीस सौ उनतीस में आपकी एक चांद मासिक पत्रिका भी निकली है जो कि अम्बाला से निकाली गई है विशंभरनाथ कौशिक के द्वारा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का प्रसिद्ध प्राचीन ईंटों से बना हुआ मंदिर कहाँ पर है? तो ये प्रश्न रिपीट हुआ है, कल भी हमने ये प्रश्न कवर किया था, आज फिर से आया। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा प्राचीन ईंटों से बना हुआ मंदिर कहाँ पर है? एकमात्र आपका कैथल में है। और यहाँ पर कैथल में एकमात्र सरस्वती माता का मंदिर भी है हरियाणा का, जो कि पौलट ग्राम से है, जिसका संबंध है, जहाँ से रावण का भी संबंध है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल सही आंसर है।
हरियाणा की खैर संदेश पत्रिका से किसका संबंध है? तो दोस्तों ये खैर संदेश पत्रिका लाला मुरलीधर ने निकाली और इनके साथ में कई बार ऐसा होता है कि लाला मुरलीधर अगर आपको ऑप्शन में ना मिले तो चंदू लाल मिलेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। लाला मुरलीधर का जन्म पलवल में हुआ, लेकिन इनकी कर्म भूमि अंबाला थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इस पत्रिका का प्रकाशन अठारह सौ नवासी में किया गया, अठारह सौ नवासी में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। हरियाणा में प्राचीन समय की लाख की चूड़ियाँ उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है या लाख की चूड़ियाँ कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो दोस्तों ये क्लर्क के एग्जाम में, ग्रुप डी के एग्जाम में कई बार ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है, अच्छे लेवल का प्रश्न हम कह सकते हैं। और ये भी आपसे पूछ सकता है कि कांच की चूड़ी उद्योग कहाँ का प्रसिद्ध रहेगा, रोहतक का रहेगा। विचित्र आकार की चूड़ी कहाँ से प्राप्त हुई है, फतेहाबाद से प्राप्त हुई है। जबकि आपसे पूछ ले कि भाई लाख की चूड़ियाँ कहाँ से प्राप्त हुई हैं, तो आंसर महेंद्रगढ़ रहेगा। और एक और पूछ सकता है आपसे फियांस, फियांस की चूड़ियाँ भिवानी से प्राप्त हुई हैं, जो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल एक वहां से प्राप्त हुई हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, ऐसे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। जबकि सफ़ेद रंग की या आसमानी रंग की या हरी या नीली रंग की अगर चूड़ियां आपसे पूछ ले तो उसका जो राइट आंसर रहेगा भगवानपुर कुरुक्षेत्र रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यानी कि महेंद्रगढ़ बिल्कुल सही आंसर है। प्राचीन समय का ज्वालामुखी केंद्र किस स्थान को माना गया हरियाणा में? अरावली पहाड़ी क्षेत्र में। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा महेंद्रगढ़ के अरावली पहाड़ी क्षेत्र में ये प्राचीन समय का एक विलुप्त ज्वालामुखी केंद्र है। तो ये प्रश्न भी एग्जाम में रिपीट हुआ है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल सही आंसर हम कह सकते हैं। प्राचीन समय का सल्तनत काल का सबसे छोटा इक्ता हरियाणा का कौन सा शहर था? तो ये तो बिल्कुल आसान प्रश्न हम कह सकते हैं। तो पलवल था भाई, कौन सा था? पलवल, जबकि बड़ा आपका दिल्ली था। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका डी बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों एक प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ता हूं इस वीडियो में कि सल्तनत काल का ताजमहल किसे कहते हैं, क्योंकि हमने कई बार करवाया। कुछ साथी शेख चिल्ली का मकबरा बताएंगे, वो गलत आंसर है, यानी कि वो हरियाणा का ताजमहल है, जबकि मैंने आपसे पूछा सल्तनत काल का ताजमहल किसे कहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना, इसका आंसर आपको देना है। हरियाणा के शिरोमणि कवि किसे कहते हैं, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा हरियाणा के शिरोमणि कवि है पंडित मांगेराम, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वर्णन किस पत्रिका में किया गया है? तो बिल्कुल अच्छा प्रश्न है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हमें ऐसे ही अच्छे लेवल के प्रश्न चाहिए जो आपको सिलेक्शन दिला सकते हैं, नौकरी दिला सकते हैं, नौकरियां बार बार नहीं आती, भर्तियां बार बार नहीं निकलती, मौके भी बार बार नहीं मिलते हैं, तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है, ये नंबर आपके सामने है, यहाँ से आपको एक हज़ार Haryana_GK के अच्छे लेवल प्रश्न आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आपको दो हज़ार बीस इक्कीस की करंट अफेयर फ्री मिलेगी, बिल्कुल जहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, यानी कि सितंबर तक की करंट अफेयर आपको मिलेगी। और साथ के साथ आप इनके साथ में हमारे एग्रीकल्चर और एनिमल के प्रैक्टिस सेट भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हरियाणा पुलिस के एग्जाम में वहां से भी काफ़ी प्रश्न पूछे गए हैं। तो मतलब कि दस प्रैक्टिस सेट है और हर सेट में पच्चीस प्रश्न है, वहाँ से भी आप अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। तो ये सब कुछ केवल आपको उनासी रुपये में मिलेगा। जिस भाई को ज्वाइन करना है वो हमें इस नंबर पर मैसेज या व्हाट्सअप कर सकता है, यहाँ से पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, फांसी का वर्णन किस पत्रिका में किया गया है? तो चांद मासिक पत्रिका है, जिसका हमने अभी जिक्र किया है, ये आपकी विशंभरनाथ कौशिक ने निकाली थी अंबाला से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और उन्नीस सौ उनतीस में इसका मतलब कि प्रकाशन किया गया है और स्पेशली अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है। अंबाला में किस प्रमुख व्यक्ति ने बम फैक्ट्री की स्थापना की? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा यशपाल द्वारा। किसके द्वारा? यशपाल के द्वारा स्थापना की गई है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। गलीचा उद्योग और दरी उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं, अगर ऑप्शन में पानीपत है तो सबसे पहले आपको पानीपत लगाना है। वैसे ये जो प्रश्न बनता है एग्जाम में दरी उद्योग पूछता है सीधा कि दरी उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है, तो इसका जो राइट आंसर माना जाता है पानीपत माना जाता है। लेकिन अगर ये दोनों आ जाए और पानीपत ऑप्शन में नहीं है तो फिर आपको अंबाला लगाना है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसका जो राइट आंसर रहेगा इसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ पानीपत है, अगर ऑप्शन में पानीपत नहीं है तो फिर आपको डी लगाना है, यानी कि अंबाला। ठीक है, इसमें वैसे डी दिया है, इस पर आपको ध्यान नहीं देना है। सिलाई उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सिलाई उद्योग भी किस जिले का प्रसिद्ध है, तो यानी कि अंबाला का प्रसिद्ध है। फल्गु मेला कहाँ पर लगता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ये सोमवती अमावस्या को लगता है और आपके फलर गांव में लगता है, जहाँ पर यानी कि फलर गांव आपका कहाँ पर है? कैथल में, और इसे फल्गु टैंक के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। और ये प्रश्न तो हमने अभी कवर किया, विशंभरनाथ कौशिक का चांद मासिक पत्रिका से किसका संबंध है? विशंभरनाथ कौशिक है। लूर नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? तो ये क्षेत्र भी आपसे पूछ सकता है। अगर क्षेत्र आपसे पूछ ले लूर नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है, तो क्षेत्र रहेगा बांगर क्षेत्र रहेगा, ये आपको ध्यान रखना। पश्चिम क्षेत्र के नाम से भी आता है कई बार, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। वैसे लूर नृत्य आपका जींद जिले का प्रसिद्ध है, तो ये प्रश्न भी यहाँ से बन सकता है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये मंद गति के लिए जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसमें जो महिलाएं होती है वो नाचने के साथ साथ नृत्य के साथ साथ एक दूसरे से प्रश्न उत्तर करती हैं, तो ऐसे भी ये प्रश्न एग्जाम में बना है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर है। शीशगंज गुरुद्वारा हरियाणा में कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ये आपका अंबाला में। कहाँ पर है? अंबाला में। शीशा उद्योग भी दूसरे विश्व युद्ध से पहले कहाँ का प्रसिद्ध था? वो भी अंबाला। और शीशे वाली मस्जिद आपकी कहाँ पर है? रोहतक में है। और शीशगंज गुरुद्वारा आपका फर्रुखनगर गुरुग्राम में है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है? तो सिरसा में होती है। कहाँ पर होती है? सिरसा में होती है। और साथ ही साथ अगर आपसे स्थान की बात करें, यानी कि किस स्थान पर होती है, जिले की हम बात नहीं कर रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है लोहारू एक स्थान है जो कि आपका भिवानी में यहाँ पर सबसे कम बारिश होती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे छछरौली में सबसे अधिक होती है और जिला कौन सा है, औसत वर्षा में अंबाला सबसे आगे है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सी बिल्कुल सही आंसर है।
और हरियाणा में शीतकाल में होने वाली वर्षा को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? तो ये भी एग्जाम में बना है, जुलाई में जो आपके एग्जाम हुए थे वहाँ पर इस प्रश्न को पूछा गया, तो उसे मावट कहते हैं। क्या कहते हैं? मावट कहते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हरियाणा में चित्रकला का विकास सबसे अधिक किसके शासनकाल में हुआ? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा रावो के शासनकाल में हुआ। किसके शासनकाल में? रावो के शासनकाल में हुआ है। मूर्तिकला का सबसे अधिक विकास या फिर या फिर हम कह सकते हैं मूर्तिकला का संबंध सबसे अधिक किस जिले से है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ये आपका रेवाड़ी से, और मूर्तिकला यहीं से स्टार्टिंग हुई थी, यानी कि एक स्कूल से हुई थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना रेवाड़ी के से। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का सरस्वती पुत्र किस व्यक्ति को कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा राजेंद्र खरकिया को सरस्वती पुत्र कहते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और सरस्वती नदी आपकी कहाँ से निकलती है? आदि बद्री यमुनानगर से निकलती है, और वहाँ पर जो मुस्तफ़ाबाद एक प्राचीन नाम था उसका सरस्वती नगर कर दिया गया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हरियाणा का प्रमुख रास नृत्य का संबंध किस जिले से है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा रास नृत्य का संबंध कहाँ से है? फरीदाबाद से है। और दोस्तों हरियाणा सरकार गीता जयंती महोत्सव के तर्ज पर कृष्णा महोत्सव भी मनाएगी, तो ये भी घोषणा कर दी गई है सरकार के द्वारा, तो ये पहली बार ऐसा होगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। डी है ना, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल है, रास नृत्य वही क्षेत्र है इसका। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट की स्थापना भारत सरकार के किस अधिनियम के तहत हुई? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 1919 है। कौन सा अधिनियम है? 1915 है, सॉरी अधिनियम कौन सा रहेगा? 1915 रहेगा, और स्थापना 1919 में हुई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल राइट आंसर है। हरियाणा के किस कवि को आंसू कवि कहते हैं? तो बिल्कुल आसान प्रश्न है, दयाचंद मायना को कहते हैं। इसे जॉन मिल्टन के नाम से भी जानते हैं, और ये पहले नेशनल कवि थे, यानी कि राष्ट्रीय कवि थे हरियाणा के पहले, जबकि राज्य कवि कौन थे? उदय भानु हंस थे। और दूसरे कौन थे भाई राज्य कवि? खुशी राम शर्मा। और उर्दू भाषा के पहले राज्य कवि थे अनूपचंद आफ्ताब, जबकि राष्ट्रीय कवि कौन रहे हैं? दयाचंद मायना। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सी बिल्कुल है राइट आंसर है। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल पच्चीस ही प्रश्न थे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो मैंने लाइक करने के लिए लास्ट में बोला आपसे अभी, तो इसे लाइक कर दें, और जो नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और आगे भी हम आपके लिए प्रयास करते रहेंगे। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।